पिछले दिनों जब बीमा भारती नीतीश कुमार से मुलाकात की थी तो इस बात की चर्चा तेज हो गई थी कि हो सकता है कि बीमा भारती जो है एक बार फिर से राजद का साथ छोड़ करके जनता दल यूनाइटेड का दामन थामेंगी और तेजस्वी यादव और लालू यादव को छोड़ देंगी और वापस से नीतीश कुमार के साथ आ जाएंगी। अब इस पर जनता दल यूनाइटेड की नेता और मंत्री लेसी सिंह का बयान आ चुका है और वो इस बात पर स्पष्ट कर चुकी हैं कि आखिर अब क्या होगा, बीमा भारती जनता दल यूनाइटेड को ज्वाइन करेंगी या नहीं। इन सब मुद्दों पर लेसी सिंह ने क्या कहा है, इन सब चीजों को लेकर के विस्तार से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। लेसी सिंह ने जनता दल यूनाइटेड के कार्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान मीडिया कर्मी से बातचीत करते हुए इस बात का हवाला देते हुए कि पिछले दिनों बीमा भारती जब नीतीश कुमार से मिली थी, इन सब चीजों के सवालों पर जवाब देते हुए लेसी सिंह कहती हैं कि इस पर नीतीश कुमार का फैसला होगा, वही तय करेंगे। अगर बीमा भारती जनता दल यूनाइटेड को ज्वाइन करती हैं, अगर वो जनता दल यूनाइटेड के साथ आती हैं, तो ये फैसला नीतीश कुमार का होगा और ये फैसला लेने का हक भी सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार को है। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि बीमा भारती जो है राजद का साथ छोड़ करके क्या जनता दल यूनाइटेड के साथ आती है, क्योंकि राजद के साथ जाने के बाद उनको कोई फायदा नहीं हुआ, उल्टा उनका विधायक ही चला गया और इस कारण से हो सकता है कि बीमा भारती राजद का साथ छोड़ दे और जनता दल यूनाइटेड का दामन थाम ले। बाकी लेसी सिंह इन सब मुद्दों पर बात करते हुए आगे कई मुद्दों पर बात करती है और जब उनसे आरक्षण के मुद्दे पर सवाल किया जाता है तब वो कहती हैं कि बिहार सरकार आरक्षण के लिए प्रतिबद्ध है और बिहार में आरक्षण के प्रतिशत को बढ़ाने का काम किसने किया वो बिहार की जनता अच्छे से जानती है। हाई कोर्ट ने इस पर रोक लगा दिया है। फिलहाल बिहार सरकार जो है वो सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ अपील कर चुकी है और इसकी सुनवाई हो रही है और इस कारण से सबको पता है कि बिहार में आरक्षण कौन दे रहा है। ये लेसी सिंह का जो बयान है वो कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव को टारगेट करते हुए और राजद को टारगेट करते हुए आया है, क्योंकि तेजस्वी यादव और राजद जो है पिछले कई दिनों से लगातार इस बात का हमला कर रहे हैं और नीतीश कुमार पर आरोप लगा रहे हैं कि नीतीश कुमार के पाला बदलते ही आरक्षण पर रोक लग गया। उसके बाद लेसी सिंह जो है तेजस्वी यादव पर भी हमला बोलती हैं, विपक्ष पर भी हमला बोलती हैं और बिना तेजस्वी यादव का नाम लिए ये बात कह देती हैं कि बिहार का विपक्ष सही ढंग से काम नहीं कर रहा है। तेजस्वी यादव का नाम लिए बगैर वो कहती है कि विपक्ष के नेता जो है वो सदन से गायब रह रहे हैं और इसको लेकर के लेसी सिंह जो है जमकर के लपेट देती हैं तेजस्वी यादव को और तेजस्वी यादव को लेकर के क्या-क्या कह देती हैं। बाकी आप इस बात को समझ लीजिए कि लेसी सिंह ने लगभग उस मुद्दे पर स्पष्ट राय दे दी है कि अगर बीमा भारती जनता दल यूनाइटेड में आती हैं, राजद का साथ छोड़ करके वापस से नीतीश कुमार के साथ आती है, तो यह फैसला सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार का होगा। लेकिन सोचने वाली बात यह कि क्या नीतीश कुमार जो है बीमा भारती को अपनाएंगे, क्योंकि याद कीजिए जब सरकार पलटी थी तब बीमा भारती सदन से गायब थी, जब सरकार को समर्थन की आवश्यकता थी। और उसके बाद खबरें आती हैं कि बीमा भारती इस बात का ऐलान करती हैं कि जो भी पार्टी उनको लोकसभा में चुनाव के लिए प्रत्याशी बनाएगा वो उस पार्टी के साथ चली जाएंगी। और फिर राजद उनको मौका देती है, जनता दल यूनाइटेड और अपने विधायक के पद से इस्तीफा देती हैं बीमा भारती, और राजद के साथ जाकर के लोकसभा चुनाव लड़ती हैं, लोकसभा में जमानत जब्त होता है। उसके बाद फिर एक बार राजद जो है उनको विधायक के लिए उपचुनाव में उतारता है मैदान में, लेकिन उसमें भी उनकी करारी हार होती है, उसमें भी वो तीन नंबर पर खत्म होती है और निर्दलीय प्रत्याशी शंकर सिंह वहां से बाजी मार जाते हैं। और अब सोचने वाली बात यह कि क्या नीतीश कुमार इन सब चीजों के बाद जो है वापस से बीमा भारती को अपने खेमे में लाएंगे, और अगर बीमा भारती जनता दल यूनाइटेड ज्वाइन करती हैं तो क्या आने वाले रुपौली के चुनाव के समय, बिहार विधानसभा चुनाव के समय रुपौली से बीमा भारती जनता दल यूनाइटेड की कैंडिडेट होंगी? इन सब चीजों को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction.